हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यूपीएससी जिस आधार पे क्वेश्चन पूछती है उसी आधार पे दृष्टि भी हम लोग जब टेस्ट लेती है तो क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे आप लोग अगर मॉडर्न हिस्ट्री का चैप्टर पढ़ चुके हैं तो अगर उसकी आप शुरुआती में जैसे ब्रिटिश कंपनियों का आगमन या विभिन्न जो कंपनी आए थे उसका आगमन वाले जो चैप्टर है आप लोग अगर पढ़ चुके होंगे तो ये क्वेश्चन को समझने में आप लोगों को आसानी होगा। तो उसी पे आधारित आज हम टोटल 20 क्वेश्चन लेके आए हैं आप लोगों के बीच, जो क्या है कि Drishti, Drishti the vision the Hindi medium का है, वो जो हम लोगों टेस्ट लिया है तो उसका क्वेश्चन आप लोगों के साथ आज डिस्कस करने वाले हैं। और इसी तरह के यूपीएससी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं संभवतः, ठीक है। तो आज हम लोग 20 क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहे। तो सबसे पहले क्वेश्चन है क्या कि भारत में यूरोपीय शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। अब यहां पे कह रहा है एक चीज आपको ध्यान देना है कि नहीं है, सही नहीं है, ये चीज को आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। मैक्सिमम बच्चे क्वेश्चन में क्या करते हैं कि पढ़ लेता और जो देख लिया सही है बस उसको टिक लगाना स्टार्ट कर देते हैं। तो हम लोगों को ये गलती नहीं करना है। देखेंगे क्या, जिसमें पहला ऑप्शन है क्या कि पुर्तगालियों ने 1499 में गोवा पर कब्जा किया था। बी ऑप्शन है अंग्रेजों ने पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया। सी ऑप्शन है पूर्वी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने 1633 में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया। डी ऑप्शन है डुप्ले ने, डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने 1746 में मद्रास पर कब्जा किया था। तो इसमें कह रहा है क्या कि कौन सा कथन, यानी यूरोपीय शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। तो आपको वो चीज को चूज करना है जो सही नहीं है। तो आपको बता दे कि पुर्तगालियों ने 1499 में नहीं, कितने में, पंद्रह सौ सॉरी पंद्रह सौ दस ईस्वी में गोवा पे कब्जा किया था, गोवा पे। और कब किया था तो 1510 में किसके नेतृत्व में किया था, तो उस समय जो गवर्नर थे, मतलब पुर्तगालियों के जो गवर्नर थे वह अल्बुकर्क थे, ठीक है। तो अल्बुकर्क ने पुर्तगाल, मतलब पुर्तगाली के प्रतिनिधित्व करते थे ना, मतलब उनका वहां के गवर्नर था, तो 1510 ईस्वी में गोवा पर कब्जा किया था। और बाकी देखते हैं ऑप्शन बी, तो ये ऑप्शन कह रहा है सही नहीं है, तो यही पहला ऑप्शन मेरा क्या है जो मतलब ये गलत है, यानी यही मेरा सही होगा। कह रहा था सही नहीं है, ठीक है, तो यही जो आंसर है वो मेरा सही नहीं है। बाकी देखते हैं कि यानी सब सही है। अंग्रेजों ने पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया, बिल्कुल सही है। अगर बोल दे, पूछ दे कि अंग्रेजों ने पहला कारखाना कहाँ लगाया, यहाँ पे दक्षिण भारत न रह करके सिर्फ रहेगा कि भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया, तो आपको क्या देना है, सूरत, ठीक है। ऑप्शन सी देखते हैं कि पूर्वी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने 1633 में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया, तो बिल्कुल सही है, ये भी सही है, ठीक है। तो यानी ये जो हमारा गलत था, यानी हम टिक नहीं लगाएंगे क्योंकि हमारा ये ऑप्शन सही है, ठीक है।
अब डी ऑप्शन जो है क्या है, डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने 1746 में मद्रास पर कब्जा किया था, यह भी हमारा सही है। तो इसमें ऑप्शन में के हिसाब से हमारा जो ये है आंसर ए जो है सही है, क्योंकि यह सही नहीं था, ठीक है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन देख, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में किस अंग्रेजी अधिकारी ने, ठीक है, अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वाली, है ना, स्वाली जो एक स्थान है उस पर हराया था। तो किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगाली को हराया था? तो थॉमस बेस्ट ने। किसने? यानी 9 और 10 दिसंबर 1600, यानी 9 से 10 दिसंबर को क्या है 1612 में, ठीक है, 1612 में क्या हुआ था, एक युद्ध हुआ था, ठीक है, किसके बीच? अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच, जिस स्वाली स्थान पे, जिसमें थॉमस बेस्ट जो थे अंग्रेजी अधिकारी थे जिन्होंने पुर्तगालियों को हराया था। तो इसका ऑप्शन जो ये होगा बी ऑप्शन, ठीक है। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन, सॉरी ऑप्शन बार बार बुलाया जा रहा है, ठीक है। तो तीसरा देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था। अब यहां पे कह रहा है कि मुगल सम्राट के द्वारा, ठीक है, नियुक्त बंगाल का जो अंतिम गवर्नर था, तो आपको पता होना चाहिए कि बंगाल भी एक मतलब मुगल सम्राट के अधीनस्थ थे, मतलब साम्राज्य अधीनस्थ था, है ना। लेकिन क्या हुआ कि मुर्शिद कुली खान ने क्या किया कि वह बंगाल को स्वतंत्र घोषित कर लिया, ठीक है। तो मुर्शिद कुली खां यानी उसके बाद जो जितने भी वहां के बंगाल के नवाब हुए होंगे, यानी गवर्नर बंगाल के जो नवाब कहलाने लगे थे, यानी तो वो नवाब कहलाने लगा था। तो मुर्शिद कुली खां उसके बाद मुगल सम्राट के अधीनस्थ से वह निकल गए। उसके बाद जो भी वहां के गवर्नर आए या तो स्वतंत्र हुए या तो उसके बाद क्या हुआ कि बक्सर के युद्ध के बाद मतलब वहां ब्रिटिश कंपनी का कब्जा हो गया, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन होगा, आंसर जो होगा वह बी होगा। दोस्तों थोड़ा मतलब जल्दी जल्दी बोल रहे हैं क्योंकि सोचे वीडियो थोड़ा स्पीड में थोड़ा जल्दी कम, मतलब वीडियो का जो साइज रहे वह कम रहे, जिससे आप लोग जल्दी से देख सके, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध भारत में अंग्रेजों के आधिपत्य की स्थापना की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण समझा जाता है। ऑप्शन ए है बक्सर, ऑप्शन बी है प्लासी, ऑप्शन सी है श्रीरंगपट्टनम और ऑप्शन डी है वंडीवास। तो इसका जो आंसर होना चाहिए वह आंसर ए होना चाहिए, बक्सर के युद्ध। बक्सर के युद्ध क्यों होना चाहिए? क्योंकि 1764 में जो युद्ध हुआ था बक्सर के युद्ध, उसके बाद बंगाल के जितने भी मतलब राजस्व था वह कंपनियों यानी ब्रिटिश कंपनियों के हाथों में चला गया। क्योंकि बक्सर के युद्ध में जो बंगाल के नवाब थे मीर कासिम, ठीक है, और मीर कासिम ही था ना उस समय के, और अवध के नवाब भी साथ दे रहे थे, और मोहम्मद शाह वो भी जो मुगल साम्राज्य का था वो भी उनका साथ दे रहा था, ठीक है।
तो इन सभी को क्या हुआ, पराजित मिला था ब्रिटिश कंपनी के द्वारा, है ना। तो ब्रिटिश कंपनी बंगाल के पूर्णतः वह अपने अधीन में कर लिया था, जिसके बाद वहां कह रहा है कि अंग्रेजों के आधिपत्य की स्थापना की दृष्टि से, यानी मतलब अंग्रेजों की आधिपत्य की स्थापना यानी यानी विस्तार किया, ठीक है। अब प्लासी के युद्ध में तो हुआ नहीं था क्योंकि वह मतलब वो एक छोटा सा युद्ध था, मतलब ऐसा ज्यादा प्रभाव नहीं डाला, प्रभाव डाला, ठीक है, क्योंकि प्लासी के युद्ध से भी बंगाल का जो राजस्व आया, लेकिन जो सबसे ज्यादा अगर राजस्व माना जाए तो बक्सर के युद्ध, क्योंकि बाद बक्सर के युद्ध के बाद यानी वहां पूर्णतः ब्रिटिश कंपनी का कब्जा हो गया था बंगाल में, इसीलिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि पांचवा क्वेश्चन कि 1765 ईस्वी में दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए, ठीक है। तो 1765 में जो दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, तो ऑप्शन ए है गारो, ऑप्शन बी है खासी, ऑप्शन सी है कुकी और ऑप्शन डी है टिप, टिपरा। तो इसका आंसर जो होगा वह आंसर बी होगा, खासी। और अगर आप लोग पढ़े हैं तो आंसर आपको पता ही होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो इसमें से कह रहा है कौन सही है, ठीक है। तो ऑप्शन चार दिया हुआ है। ए ऑप्शन है कि बक्सर का युद्ध मीरजाफर के विरुद्ध क्लाइव के साथ, वांडीवास का युद्ध जो हुआ फ्रांसीसी विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ, सी ऑप्शन है चिल, चिलियांवाला का युद्ध डलहौजी के विरुद्ध मराठे के साथ, है ना, मतलब डलहौजी के विरुद्ध मराठे, और डी ऑप्शन है कि खुरदरा का युद्ध हुआ निजाम के विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी। तो इसमें से कह रहा है सही सु, सुमेलित है, यानी जो इसमें से कौन सा ऐसा युद्ध है जो सही है, बाकी सारे गलत है। तीन ऑप्शन जो है गलत है, एक आंसर जो ऑप्शन है वह सही है। तो आपको पहले नंबर बता दूं कि बक्सर का युद्ध वह मीर जाफर के साथ नहीं हुआ था, मीर कासिम के साथ हुआ था, और अवध के जो नवाब थे शुजाउद्दौला उसके साथ हुआ था, और, और जो मुगल सम्राट थे शाह आलम द्वितीय उसके साथ हेक्टर मतलब मुनरो हेक्टर जो था, है ना, उसके साथ हुआ था बक्सर का युद्ध, रॉबर्ट क्लाइव के साथ नहीं हुआ था, ठीक है। तो ये हमारा गलती हो गया। वांडीवास का युद्ध जो हुआ था फ्रांसीसी विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ हुआ था, ये बिल्कुल सही है। वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ था। चिलियावाला का युद्ध जो है डलहौजी के विरुद्ध मराठे के साथ हुआ था, तो मराठे के साथ नहीं हुआ था क्योंकि यह सिख के साथ हुआ था, ठीक है, चिलियावाला का युद्ध। और कब हुआ था, तो 13 जनवरी अठारह सौ उनचास को हुआ था, ठीक है, 13 जनवरी अठारह सौ मतलब 13 जनवरी अठारह सौ उनचास को।
अठारह सौ उनचास, यानी इस समय कौन थे? डलहौजी, ठीक है, गवर्नर था। उसके बाद सॉरी यहाँ पे नहीं होगा, ये वाला जो होगा ना यहाँ पे होगा, ठीक है, ये ये चिलियावाला का युद्ध, चिलियावाला का युद्ध, ये तो 1760 में उसका देख लिए हैं। खुरदरा का युद्ध जो हुआ था वह मराठा के साथ हुआ था, ठीक है, मराठा के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ सत्रह सौ पंचानवे में हुआ था। मराठा के साथ, किसके साथ? मराठा के साथ हुआ था। ये चीज को आपको ध्यान रखना है, निजाम के साथ नहीं हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसने 1755 में डिंडीगुल, है ना, मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी? तो इसका ऑप्शन है नंजराज, बी ऑप्शन है हैदर अली, सी ऑप्शन है देवराज और डी ऑप्शन है चिक्का कृष्णराज। तो आप लोग अगर पढ़े होंगे मॉडर्न हिस्ट्री के शुरुआती में तो आपको ये आंसर पता होगा कि हैदर अली जो थे वह डिंडीगुल में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना किया था, ठीक है। आठवां क्वेश्चन देखते हैं कि बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? द्विशासन प्रणाली तो वॉरेन हेस्टिंग्स नहीं, विलियम बेंटिंक नहीं, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा, क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव जो थे बंगाल के, बंगाल के जो नवाब था, ठीक है। द्विशासन प्रणाली समझते हैं, यानी, यानी द्विशासन यानी दो के द्वारा शासन किया गया, ठीक है। तो रॉबर्ट क्लाइव जो थे यानी बंगाल के जो नवाब था वो तो शासन कर ही रहा था बंगाल पे, लेकिन सबसे ज्यादा जो अधि-, अधिकार था वह कंपनी का था, ब्रिटिश कंपनी का था। तो ब्रिटिश कंपनी ने क्या किया कि एक उप नवाब का पद सृजन कर दिया और दोनों तरह से, या, यानी कंपनी खुद वहां का राजस्व वसूल रहे थे, लेकिन एक उप गवर, उप नवाब का वहां पद सृजन करके वहां से भी बंगाल का मतलब शासन कर रहा था, ठीक है। और वहां के जो नवाब थे वह नाम मात्र के रह चुके थे, इस वजह से वहां द्विशासन प्रणाली कहा जाता है। और बंगाल में जो द्विशासन प्रणाली है वो रॉबर्ट क्लाइव ने लगाया था, ठीक है। उसके बाद नौवां क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए जिन्होंने लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि की थी और उनके द्वारा की गई की मतलब द्वारा की हुई संधियों का सही काल मतलब कालानुक्रम नीचे दिए हुए कूट से पता कीजिए। कह रहा है कि लॉर्ड वेलेजली के साथ जो सहायक संधि हुआ था वह किन प्रांतों ने सबसे पहले किया और किसने सबसे आखिर में किया। नीचे में कालक्रम दिया हुआ है, जैसे कि हैदराबाद, मैसूर, अवध और सिंधिया। तो ऑप्शन ए में देख सकते हैं एक दो तीन चार, बी ऑप्शन है एक तीन चार दो, सी ऑप्शन है दो चार तीन दो एक और डी ऑप्शन है तीन दो एक चार, ठीक है। तो इसका सही कालक्रम आप कब पता लगा पाइएगा, जब जब आपको पता होगा कि यानी लॉर्ड, लॉर्ड लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि जो है हैदराबाद कब किया, मैसूर कब किया, अवध कब किया और सिंधिया कब किया। जब आपको पता रहेगा तभी तो कालक्रम लगा सकते हैं, सही। तो आपको बता दूं कि हैदराबाद जो है सत्रह सौ अंठानवे में वह सहायक संधि मतलब की संधि कर लिया था लॉर्ड वेलेजली के साथ। मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में, ठीक है, क्योंकि वहां के जो मैसूर के टीपू सुल्तान ने मैसूर के वहां मतलब उसकी देहांत हो गया था, ठीक है, उसकी मृत्यु हो गया था। तो उसके बाद वहां के मैसूर पे मतलब वहां के जो छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया था मैसूर, उसके बाद वहां के जो सभी छोटे छोटे शासक थे वह सहायक संधि को मान लिया था। उसके बाद अवध, अवध जो है वह 1801 में सहायक संधि को अपनाया था और सिंधिया 1804 में, ठीक है। उसके बाद तो इसका ऑप्शन क्या होगा, यानी सत्रह सौ अंठानवे, सत्रह सौ निन्यानवे, अठारह सौ एक और अठारह सौ चार। तो इसका एक दो तीन चार, यानी इसका आंसर जो है ऑप्शन ए, यानी इसका आंसर ये होगा अठारह सौ चार, ए ऑप्शन। दसवां क्वेश्चन देखते हैं कि तथाकथित, ठीक है, कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? तो कह रहा है कि मैसूर को, ठीक है, तो मैसूर को सबसे पहले आपको बता दूं कि 1831 ईस्वी में विलियम बेंटिंक ने, किसने, विलियम बेंटिंक ने उसका अधिकार कर लिया था, मैसूर का विलय कर लिया था अपने में, ठीक है। तो कितने में, 1831 ईस्वी में विलियम बेंटिंक ने। उसके बाद है कि ग्यारहवां क्वेश्चन है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासन में क्रियान्वयित होता है, किया गया, क्रियान्वित। देखो एक होता है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लाया गया, एक होगा क्रियान्वयन किया गया। तो 1856 में क्या हुआ कि डलहौजी ने, मतलब वहां उनका जो गवर्नर के पद था, मतलब वो उसको हट, मतलब गवर्नर से हट गया और उसके बाद आया था लॉर्ड कैनिंग। तो इन्होंने लागू किया, लॉर्ड डलहौजी ने लागू नहीं किया, विधवा पुनर्विवाह को लाया, यह कानून लाया, लेकिन लागू कौन किया, क्रियान्वयन कौन किया, तो लॉर्ड कैनिंग ने किया, क्योंकि उस समय लॉर्ड कैनिंग भारत के गवर्नर बन गए थे, जो मतलब गवर्नर नहीं वायसराय कहलाने लगे थे 1856 में, ठीक है। इस तरह से आपका आंसर क्या हो गया, लॉर्ड कैनिंग, बी ऑप्शन। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, कि निम्नलिखित में से इल्बर्ट बिल विवाद किससे संबंधित था। सबसे पहले इल्बर्ट बिल को होता क्या है, तो आपको सीधे बता दें कि इसमें ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये जो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो यूरोप के लोगों, ये इसका ऑप्शन होगा कि यूरोप के लोगों के मामलों की सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई आ, मतलब आरोग्यता को हटाया जाना था। कह रहा था कि मतलब इल्बर्ट बिल जो था वह अठारह सौ तिरासी में लाया गया था। कब लाया गया था? अठारह सौ तिरासी में लाया गया था। यह बिल जो है इल्बर्ट बिल, वह कह रहा था कि अगर कोई भारतीय न्यायाधीश बनता है तो वह यूरोपी के, मतलब यूरोप के लोगों पर कोई यह किसी प्रकार की वो फैसला नहीं सुना सकता है। इस वजह से इल्बर्ट बिल लाया गया था अठारह सौ तिरासी में। तो सीधा इसका ऑप्शन होगा सी होगा, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है, नहीं वाला कौन है? तो सबसे पहले ये आपको बताना चाहिए कि सहायक संधि जो है लॉर्ड वेलेजली लाया था, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। राज्य अपहरण नीति लॉर्ड डलहौजी ने लाया था, है ना, दो तरह के सिद्धांत लाए थे लॉर्ड डलहौजी ने, तो राज्य अपहरण नीति भी किया था, कई सारे राज्य को अपहरण किए थे ना। उसके बाद हो गया कि अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लाया था, यानी इसका आंसर जो होगा ये ऑप्शन ये गलत है, यानी यही मेरा सही होगा, इसका मतलब ऑप्शन ये जो है ए मेरा सही होगा, ठीक है, क्योंकि यह सही नहीं है। उसके बाद देखते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन कि सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस की भू व्यवस्था प्रणाली लागू होने के बाद कानूनी विवादों की प्रवृत्ति में बढ़ोतरी देखी गई थी। निम्नलिखित प्रावधानों में से किस एक को सामान्यतः इसके कारक के रूप में जोड़कर देखा जाता है? तो कह रहा है कि रैयत की तुलना में जमींदार की स्थिति को अधिक सशक्त बनाना, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी को जमींदारों के अधिपति बनाना, और सी ऑप्शन है कि न्यायिक पद्धति को अधिक कार्यकुशल बनाना। तो ऑप्शन इसका क्या होगा कि जैसे उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? ऑप्शन ए मतलब ए है एक और दो, ऑप्शन बी है दो और तीन, ऑप्शन सी है एक दो और तीन, ऑप्शन डी है कोई भी नहीं। तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि रैयत की तुलना में सत्रह सौ तिरानवे में जो लॉर्ड कॉर्नवालिस भू व्यवस्था प्रणाली लागू लाया था, तो इसमें रैयत और जमींदारों के बीच किस तरह से मतलब उन्होंने मतलब मतलब स्टेटमेंट दिए थे। तो कह रहा है कि रैयत की तुलना में जमींदारों की स्थिति अधिक सशक्त बनाना बनाना यानी यह गलत है। वह रैयतों को क्या है अधिक सशक्त बनाया था और जमींदारों से शक्ति छीन लिया था, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी को जमींदारों का अधिपति बनाना यह भी गलत है, वह तो जमींदारों को छीन ही लिया था, ठीक है। डायरेक्ट वह किससे रैयतों से अपना संवाद करते थे, पट्टा जारी करवाता था। और न्यायिक पद्धति को अधिक कार्यकुशल बनाना और जो अच्छे से लागू नहीं हो पाया था क्योंकि किसानों के पक्ष में यह ज्यादा लागू मतलब न्यायपूर्ण नहीं रहा था, इसी वजह से यह भी गलत होगा। तो इसका आंसर जो होगा इनमें से कोई नहीं, यानी आंसर डी ऑप्शन, ठीक है। पंद्रह क्या होगा कि अंग्रेजों के शासन काल में भारत के आर्थिक दोहन यानी होम चार्जेस, आर्थिक दोहन का क्या कहते हैं, होम चार्जेस कहते हैं कि किस के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था। तो आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए कि दादा भाई नौरोजी ने, इनका एक किताब है, बुक का नाम है पॉवर्टी एंड द, यहाँ पे ऑप्शन में दिया भी हुआ है, poverty and the un British rule in India, ठीक है। इन्होंने इस किताब में कहा था कि भारत में जितने भी मतलब आय का जो दोहन किया गया, आर्थिक जो दोहन किया गया, उन्होंने इस किताब में जिक्र किया है, जिसमें आर्थिक दोहन भी एक चर्चा है, है ना। तो इसके बारे में कौन प्रतिपादित किया था, दादा भाई नौरोजी ने। और इसका ये भी आंसर आपको पता ही हो गया होगा कि ये नामक पुस्तक यानी poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी, तो ये भी इसका आंसर होगा दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। सत्रह नंबर क्या है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में पर भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है। तो कह रहा है कि कौन सा औद्योगिक क्रांति, ठीक है, औद्योगिक क्रांति जो है के कारण जो उन्नीसवीं शताब्दी में हुआ था वो भारत पर मतलब जो प्रभाव, जो भारत पर प्रभाव पड़ा उसका सही व्याख्या किसने किया है। तो ऑप्शन ए है कि भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे, बिल्कुल नष्ट हो गया था, ठीक है, क्योंकि ब्रिटेन में अधिक मतलब बहुत ज़्यादा कपड़ा, यानी जब औद्योगिक क्रांति हुआ था तो वहाँ बहुत सस्ते दामों पे बहुत ज़्यादा ही कपड़ों का उत्पादन होने लगा था, जो भारतीय दस्तकारी से ज़्यादा महंगा था, यानी भारत में की वजह से दस्तकारी उद्योग जो था, भारतीय दस्तकारी उद्योग, वो नष्ट हो गया था, बिल्कुल सही है। इसका ऑप्शन देख लेते हैं कि भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनों की बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ था, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, भारत में किसी तरह के मशीन नहीं लाया गया था। उसके बाद कह रहा है कि सी ऑप्शन देख लेते हैं कि देश के अनेक भागों में रेलवे लाइनें बिछाई गई थी, ये भी गलत है, क्योंकि भारत में अंग्रेजों ने रेलवे लाइन तो बिछाई, ठीक है, लेकिन कुछ भागों में बिछाई, क्योंकि जिस भाग से उसे अच्छे मुनाफा मिल सके, अच्छे अनाज मिल सके, ठीक है। उसके बाद कि ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था, ब्रिटिश का खुद भारत पे कब्जा था तो वो अपने सामान पे कैसे वो आयात पर शुल्क लगाया, तो ये बिल्कुल ये भी गलत है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन ए होगा, समझ गए आप लोग। अठारह नंबर है कि महारानी विक्टोरिया की घोषणा अठारह सौ अंठावन का उद्देश्य क्या था। ऑप्शन ए कि भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार पर प्रत्याग करना, है ना, भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना, ये भी सही है, ये भी सही है, और भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार का नियमन करना, ये गलत है, ये गलत। तो इसका जो ऑप्शन होगा एक और दो होगा केवल ये आंसर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता को अंग्रेजी में अनुवाद किया था। तो ऑप्शन ए है कि William Jones, option B Charles Wilkins, option C Alexander Cunningham और ऑप्शन डी जॉन मार्शल। तो इसका आंसर जो होगा चार्ल्स विलिंकिंस जो थे वह भगवत गीता को सर्वप्रथम अंग्रेजी में अनुवाद किए थे। ऑप्शन बी देखते हैं कि भारत के शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थ्योरी, है ना, न्यू शिक्षा पद्धति जो के प्रतिपादक कौन थे, तो सीधे लॉर्ड मैकाले थे, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन को डिस्कस किया, है ना, जो UPSC pattern पे दृष्टि हम लोगों से टेस्ट लेती है। तो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे हमें मनोबल बढ़ेगा, तो हम और भी कई सारे क्वेश्चन को लेकर आपके सामने आएंगे। दोस्तों हम नए हैं इसमें, तो थोड़ा अगर बोलने में हेजिटेशन होता है तो प्लीज़ सॉरी उसके लिए, ठीक है, आप लोग बुरा नहीं माने, क्योंकि हम अभी न्यू क्रिएटर है, तो आप लोग जानते ही होंगे कि क्योंकि कोई भी न्यू क्रिएटर को शुरू शुरू में थोड़ा बोलने में दिक्कत होता है, ठीक है। तो हम अभी सीख रहे हैं और आप लोग प्यार देते रहे तो हम रेगुलर आप लोगों के लिए वीडियो लेते लेकर आते रहेंगे, तो ठीक है। तो आप लोग अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, और जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंचे। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।